जहां आप देखेंगे कि किस तरह से जो पहली तस्वीर सामने आई है CCTV फुटेज सामने आई है जिसमें आप सौरव मदान मिठो को देख सकते हैं कि किस तरह से वो अपनी गाड़ी से भाग रहा है दूसरी तस्वीर में आपको हम दिखा रहे हैं किस तरह से कल पत्थरबाजी उसके घर पर हुई है तीसरी तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं जहां पर लोगों का आक्रोश देखने को मिल रहा है और चौती तस्वीर आखिर गुनेगार कौन है सबसे बड़ा सवाल यही